नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel HRI news पर। इस समय की दोस्तों सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार सामने निकल के आ रहे हैं दोस्तों, जहां पर एक एक करके देश दुनिया की सभी बड़ी खबरें आगे इस वीडियो में जानेंगे फटाफट अंदाज में। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग भी जबरदस्त तरीके से खुलकर के गोदी मीडिया का बहिष्कार करते हैं तो आप लोग अभी इस वीडियो को लाइक करके अपना समर्थन जरूर दर्ज करवाइए दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी जरूर दबाइए और लगातार हमारे साथ बने रहिए और अपने सभी दोस्तों तक इन खबरों को जरूर पहुंचाइएगा। दरअसल दोस्तों पहली और बेहद बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, आरएसएस को लगा तगड़ा झटका, दिल्ली दंगों के दौरान की थी हत्या और लूटपाट, आरएसएस के कार्यकर्ता हुए गिरफ्तार। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, सीएए विरोध के दौरान देश की राजधानी दिल्ली में हुई मुस्लिम विरोधी हिंसा के मामले में आरएसएस और वीएचपी के कार्यकर्ताओं को गिरफ्तार किया गया है। ये यहां पर बड़ा खुलासा हुआ है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, द क्विंट ने आरएसएस के 16 कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों पर दंगा, हत्या और लूटपाट के मामले में या तो गिरफ्तार या आरोपित किए जाने की यहां पर पुष्टि की है। दिल्ली पुलिस द्वारा दायर चार्जशीट में इन सभी के नाम शामिल हैं। ये सभी 16 आरोपी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस के सक्रिय सदस्य हैं। तो यहां पर दोस्तों ये बड़ी अपडेट सामने निकल के आई है, जहां पर देख सकते हैं कि दिल्ली दंगों के दौरान की थी हत्या और लूटपाट, आरएसएस के 16 कार्यकर्ता हुए हैं गिरफ्तार। द क्विंट ने किया है बड़ा खुलासा। इस बीच एक और बड़ी अपडेट दोस्तों सामने निकल के आ रही है। रेलवे का निजीकरण कर गरीबों का आखिरी सहारा भी छीन रही है केंद्र की मोदी सरकार, देश की जनता इसका करारा जवाब देगी मोदी जी। ये यहां पर कहना है राहुल गांधी का। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, अपने पहले कार्यकाल से ही मोदी सरकार निजीकरण की राह पर है। कई बड़ी सरकारी कंपनियों का निजीकरण किया गया और कई इस लाइन में हैं। यहां तक कि मोदी सरकार देश की लाइफलाइन कही जाने वाली रेलवे में भी निजीकरण की ओर कदम बढ़ा चुकी है। सरकार ने इसके लिए 109 जोड़ी ट्रेनों के लिए प्रस्ताव भी मांगा है। कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने मोदी सरकार पर इस फैसले को लेकर के निशाना साधा है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा कि रेल गरीबों की एकमात्र जीवन रेखा है और सरकार उनसे ये भी छीन रही है। जो छीनना है छीन लीजिए मोदी जी, लेकिन याद रहे देश की जनता इसका करारा जवाब देगी आपको। ये यहाँ पर राहुल गांधी ने एक बार फिर से जोरदार हमला बोला है केंद्र की मोदी सरकार पर। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, उत्तर प्रदेश कानपुर में आठ पुलिसकर्मी हुए शहीद। समाजवादी पार्टी ने कहा योगी सरकार के जंगल राज में हत्या प्रदेश बना उत्तर प्रदेश। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, कानपुर एनकाउंटर में आठ पुलिसकर्मियों के शहीद होने के बाद योगी सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। समाजवादी पार्टी ने कहा है कि योगी सरकार के जंगल राज में हत्या प्रदेश बने उत्तर प्रदेश के कानपुर में दबिश के दौरान सत्ता संरक्षित अपराधियों द्वारा हमले में सीओ समेत आठ पुलिसकर्मी शहीद हो गए। पार्टी ने शहीदों के परिवार को एक एक करोड़ रुपए मुआवजा देने की मांग की है। दोस्तों जानकारी के मुताबिक आप लोगों को बताते चलें, पुलिस विकास दुबे नाम के अपराधी को पकड़ने गई थी। बदमाशों ने घर की छत से घात लगाकर पुलिस की टीम पर हमला किया। अपराधी पुलिस के हथियार लूट करके भी ले गए। तो यहाँ पर दोस्तों ये बड़ी अपडेट उत्तर प्रदेश से सामने निकल के आई है, जहाँ पर समाजवादी पार्टी ने एक बार फिर से योगी सरकार पर जोरदार हमला बोला है और कहा है कि योगी सरकार के जंगल राज में हत्या प्रदेश बना उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश में पूरी तरीके से कानून व्यवस्था चौपट हो गई है। क्या आप लोग दोस्तों समाजवादी पार्टी की इन तमाम बातों से सहमत हैं या नहीं, अपनी राय जरूर बताइएगा। इस बीच एक और जानकारी दोस्तों सामने निकल के आ रही है। चीन विवाद, अमित शाह का ध्यान देश की सुरक्षा की बजाय सरकारें गिराने पर ज्यादा है। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, भारत चीन बॉर्डर पर बने तनावपूर्ण हालात को लेकर के राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पीएम नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर जोरदार हमला बोला है। आप लोगों को बताते चलें, सीएम गहलोत ने कहा है कि आज सभी पड़ोसी देशों के मिजाज हमारे खिलाफ क्यों हैं। पाकिस्तान तो पहले से ही था, नेपाल जो हिंदू राष्ट्र था वह भी अब हमारी जमीन कब्जा रहा है। मोदी जी ने नेपाल का भी दौरा किया, क्या कारण है कि सभी पड़ोसी देश अब हमारे खिलाफ हैं? चीन की तो लंबी हिस्ट्री है, चीन ने हमेशा ही पाकिस्तान का साथ दिया है। आप लोगों को दोस्तों आगे बताते चलें, राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि नरेंद्र मोदी 18 बार चीन के नेताओं से मिले। मोदी जब चीनी राष्ट्रपति को झूला झुला रहे थे तब भी बॉर्डर पर झड़पें चल रही थी। अमित शाह का ध्यान आंतरिक सुरक्षा और बॉर्डर की जगह चुनी हुई सरकारें गिराने पर ज्यादा है। सीएम गहलोत ने ये यहाँ पर जोरदार हमला बोला है पीएम नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पर। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, मध्य प्रदेश शिवराज सरकार का मंत्रिमंडल विस्तार होते ही बीजेपी में पड़ी जबरदस्त फूट। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, एमपी की पूर्व सीएम उमा भारती शिवराज कैबिनेट के विस्तार से काफी असंतुष्ट हैं। उन्होंने कहा है कि मंत्रिमंडल में जातीय संतुलन का बिल्कुल भी ध्यान नहीं रखा गया है। भारती ने इस बाबत पार्टी नेतृत्व को पत्र भी लिख दिया है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, उमा भारती ने पार्टी नेतृत्व को अपनी सैद्धांतिक असहमति से अवगत करा दिया है। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कि शिवराज कैबिनेट के विस्तार से असंतुष्ट हैं बीजेपी के ही नेता और पड़ रही है जबरदस्त तरीके से फूट, ये साफ तौर पर दिखाई पड़ रहा है। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी खबर आप लोगों को बताते चलें, राहुल गांधी ने आदिवासी बच्चों की ऑनलाइन पढ़ाई के लिए दिए 175 स्मार्ट टीवी। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के नेता और वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने अपनी संसदीय सीट के आदिवासी बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए स्मार्ट टीवी मुहैया करवाए हैं। राहुल गांधी की तरफ से वायनाड जिला प्रशासन को 175 स्मार्ट टीवी दिए गए हैं। दरअसल दोस्तों आप लोगों को बताते चलें, लॉकडाउन के मद्देनजर बच्चों को ऑनलाइन क्लासेस देने के लिए केरल की सरकार ने फर्स्ट बेल नाम की एक पहल की है। इसके तहत बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाई करवाई जाएगी। राज्य सरकार के इसी प्रयास में राहुल गांधी ने भी यहां पर सहयोग दिया है। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है, आप लोगों को बताते चलें, कांग्रेस के सांसद चिदम्बरम बोले, प्रियंका गांधी को यूपी सीएम पद का उम्मीदवार घोषित करे पार्टी। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस में प्रियंका गांधी को आगे करने की मांग एक बार फिर से उठने लगी है। कांग्रेस के सांसद कार्ति चिदम्बरम ने प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करने की मांग की है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय स्तर पर सत्ता में वापसी का रास्ता उत्तर प्रदेश से होकर ही जाता है। यदि प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के लिए मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित किया जाता है तो इस बात को स्पष्टता के साथ बताना होगा। इसके लिए प्रियंका गांधी को अब लखनऊ में ज्यादा वक्त गुजारना चाहिए और पार्टी की अगुवाई करनी चाहिए। ये यहाँ पर कहना है कांग्रेस पार्टी के सांसद कार्ति चिदम्बरम का, और उन्होंने यहाँ पर मांग की है कि प्रियंका गांधी को उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार घोषित करे पार्टी। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कभी भी नहीं सोचा होगा कि सौदेबाजी से बनेगी सरकार। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, मध्य प्रदेश में शिवराज मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया है। ये विस्तार पूरी तरह से प्रदेश में 24 सीटों पर होने वाले उपचुनाव को देखते हुए ही किया गया है। बीजेपी ने अगर मंत्रिमंडल में ग्वालियर चंबल को तरजीह देकर अपनी तैयारी जाहिर कर दी है, तो वहीं कांग्रेस बीजेपी के इस छल कपट को ही चुनाव में मुद्दा बनाएगी। ये यहाँ पर कहना है मुख्यमंत्री कमलनाथ का। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, मध्य प्रदेश में उपचुनाव की तारीखों के ऐलान से पहले ही जीत को लेकर भाजपा और कांग्रेस ने कमर कस ली है। पीसीसी चीफ कमलनाथ ने कहा है कि प्रदेश की जनता वक्त आने पर बीजेपी को मुंहतोड़ जवाब जरूर देगी। प्रदेश के इतिहास में पहली बार प्रजातंत्र के साथ खिलवाड़ हुआ है, जब सौदेबाजी से सरकार बनाई गई है। एक चुनी हुई सरकार को धोखा और लालच देकर गिरा दिया गया है। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कार्यकर्ताओं से उपचुनाव में पूरी ताकत झोंकने का आह्वान किया। उन्होंने भाजपा सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि मध्य प्रदेश की जनता वक्त आने पर मुंहतोड़ जवाब जरूर देगी। प्रदेश के इतिहास में पहली बार प्रजातंत्र के साथ खिलवाड़ हुआ है। अगर चुनी हुई सरकार गिरा दी जाए तो फिर प्रजातंत्र का मतलब ही क्या है, संविधान का मतलब ही क्या है। पहली दफा विश्व के इतिहास में हुआ है जब सौदे से सरकार बन गई है। एमपी में संविधान बनाने वाले डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कभी नहीं सोचा होगा कि कभी सौदेबाजी से भी सरकारें बनेंगी। ये यहाँ पर जोरदार हमला बोला है मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बीजेपी पर। तो वहीं दोस्तों एक और बड़ी अपडेट आप लोगों को बताते चलें, प्रियंका गांधी को बंगला खाली करने के नोटिस पर भड़की कांग्रेस। कांग्रेस के नेता ने लिखा, इसमें इंदिरा का खून है, मोदी जी जो डर कर नहीं डट कर मुकाबला करेगी। आप लोगों को दोस्तों बताते चलें, प्रियंका गांधी के बंगले मामले में कांग्रेस बीजेपी पर बदले की कार्रवाई का आरोप लगा रही है। आप लोगों को बताते चलें, प्रयागराज में कांग्रेस के नेता ने सोशल मीडिया पर पोस्टर जारी कर अनोखे ढंग से अपना विरोध जताया है। पोस्टर में लिखा गया है कि इसमें इंदिरा का खून है मोदी जी, जो डर कर नहीं डट कर मुकाबला करेगी आपका। पोस्टर में नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के अलावा प्रियंका गांधी की भी तस्वीर लगाई गई है और पोस्टर जारी करने वाले नेता हसीब अहमद ने भी अपनी तस्वीर उस पोस्टर में लगाई है। तो वहीं दोस्तों एक और खबर आप लोगों को बताते चलें, बिहार तेजस्वी यादव बोले, लालू यादव के 15 साल के शासन में हमसे कोई भूल हुई हो तो उसके लिए भी माफी मांगते हैं। जी हां दोस्तों, आप लोगों को बताते चलें, बिहार में विधानसभा चुनाव को लेकर के सरगर्मियां लगातार तेज हो रही हैं। सभी प्रमुख सियासी दलों ने अपनी तैयारी तेज कर दी है। इस बीच आरजेडी के नेता तेजस्वी यादव अपने एक बयान को लेकर के सुर्खियों में आ गए हैं। उन्होंने बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और अपने पिता लालू प्रसाद यादव के शासनकाल को लेकर ये टिप्पणी की है। उन्होंने कहा है कि अगर 15 साल में हमसे कोई भूल हुई हो तो हम उसके लिए भी माफी मांगते हैं। आप लोगों को दोस्तों बताते चले, तेजस्वी यादव राष्ट्रीय जनता दल के एक कार्यक्रम में कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे। इसी दौरान पार्टी के युवा नेता ने कहा कि ठीक है, पंद्रह साल हम लोग सत्ता में रहे, पर हम तब सरकार में नहीं थे, हम तो छोटे थे, पर इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है कि लालू जी ने सामाजिक न्याय नहीं किया। अगर उन पंद्रह सालों में हमसे कोई भी भूल हुई हो तो हम उसके लिए भी माफी मांगते हैं। ये यहाँ पर तमाम बड़ी बातें कही हैं तेजस्वी यादव ने। और यहाँ पर चुनाव को लेकर के तैयारियां लगातार हर पार्टी तेज करती जा रही है। बिहार में विधानसभा चुनाव होना है इस साल के अंत में। तो यहाँ पर दोस्तों आज की ये तमाम बेहद बड़ी खबरें सामने निकल के आई जो हमने आप लोगों तक पहुंचाई हैं। वीडियो पसंद आए हो तो इस वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा जरूर शेयर कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों तक इन खबरों को जरूर पहुंचाइएगा ताकि आप सभी के दोस्त भी इन खबरों को जान सकें। और अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को जरूर दबा दीजिए दोस्तों, जिससे कि आगे आने वाली वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। आप सभी का दोस्तों बहुत बहुत।